So hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व का जेनेटिक्स चैप्टर। तो देखो इसमें बहुत कम tricks है, लेकिन इसमें मैंने tricks थोड़ा बहुत बताया, एक दो। इसके साथ मैंने कुछ आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक का ऐसे ऐसे पॉइंट्स बताए हैं, जैसे कुछ साइंटिस्ट के नेम, जैसे कि होता है कन्फ्यूजन, तो वो आपको मैंने बताया है। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखना, आपको ज़रूर फायदा होगा, ठीक है। और एज यूजुअल मैं बता रहा हूँ, जो ट्रिक का सीरीज है वो आप पे डिपेंड कर रहा है कि आपको कौन सा चैप्टर ट्रिक से पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है। और एक और चीज़ मैंने ऐड किया है कि कम्युनिटी टैब में मैंने, आपने देखा होगा मैंने एक पोस्ट डाला था, उसमें मैंने बोला है कि अब देखो इसके बाद एक और चैप्टर है, उसके बाद क्लास ट्वेल्व के सारे tricks वाले जो सीरीज है कंप्लीट हो गया। अगर आपको कोई चैप्टर का, कोई इंडिविजुअल चैप्टर का अगर आपको पीडीएफ लिंक चाहिए या फिर पूरे क्लास ट्वेल्व का सीरीज का लिंक चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। WhatsApp नंबर मैंने वहाँ भी दिया है और इस ये वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो अब चलिए देखते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा इनकम्प्लीट डोमिनेंस और कंप्लीट डोमिनेंस के बारे में कुछ बता रहा हूँ। तो सबसे पहला पॉइंट जो है कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस, डोमिनेंस किसने दिया था, तो साइंटिस्ट का नाम है कार्ल कॉरेंस। उन, उन, उनका जो एक्सपेरिमेंटल प्लांट था वो क्या था, मिराबिलिस जलापा, इसी को हम बोलते हैं फोर ओ क्लॉक प्लांट और गुलेबान, गुलेबान, ठीक है। और इन्होंने ये फ्लावर कलर के बेस पे किया था। अब देखो NCERT में है कुछ एग्जांपल्स इनकम्प्लीट डोमिनेंस के, क्या क्या है, स्नैप स्नैपड्रैगन प्लांट, इसी को हम बोलते हैं डॉग फ्लावर प्लांट, और ये एंटीरहाइनम स्पीसीज। तो ये आपको याद रखना होगा, एस ए डी सैड से स्नैपड्रैगन, एंटीरहाइनम स्पीसीज और डॉग, डॉग फ्लावर प्लांट, तो एक ही चीज है, कंफ्यूजन नहीं होना। अच्छा यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन ऐड किया है आपको, यहाँ पे क्वेश्चन एक दिया है, तो वो आप देखना, तो क्योंकि देखो जेनेटिक्स ऐसा चैप्टर है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट चाहिए, और मैं होप करता हूँ आप लोग से आप, आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा वो, ठीक है। तो एक क्वेश्चन सॉल्व करना है मेरे साथ यहाँ पे। तो क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले एक, एक मैं और चीज़ बता रहा हूँ, जैसे कि आपने phenotypic ratio and genotypic ratio पढ़ा है, तो जैसे, जैसे आप जानते हो कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस का क्या होता है, phenotypic ratio three to one, ठीक है। और, और डाई हाइब्रिड क्रॉस का क्या होता है, nine is to three is to three is to one. तो इसका मतलब क्या हुआ कि di hybrid cross is equal to multiple of mono hybrid cross हुआ। कैसे कि देखो फिनोटिपिक रेशियो निकाल रहे हैं, जैसे कि phenotypic ratio of di hybrid cross, तो मैंने क्या बोला, मल्टीपल ऑफ मोनोहाइब्रिड क्रॉस। तो phenotypic ratio of monohybrid cross क्या होता है, थ्री टू वन। तो बस three to one into three to one अगर कर देंगे तो ये आएगा three into three nine is to three to three to one. तो इसका मतलब यहाँ से क्या कंक्लूजन निकला हमारा कि जो फिनोटिपिक रेशियो ऑफ या फिर जीनोटिपिक रेशियो जो भी होता है, तो यहाँ पे मैंने फिनोटिपिक रेशियो बताया कि phenotypic ratio of di hybrid cross is equal to multiple of ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ये बोल सकते हो। तो इसी बेस पे क्वेश्चन है कि find out the phenotypic ratio in F two generation of a di hybrid cross in which one character is dominant and other character is incomplete dominance. तो यहां देखो, यहां मैंने क्या बताया, डाई हाइब्रिड क्रॉस में बोल रहा है, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस इसका मतलब क्या है कि मल्टीपल ऑफ मोनोहाइब्रिड क्रॉस, लेकिन क्या बोल रहा है कि एक कैरेक्टर क्या डोमिनेंट है और दूसरा कैरेक्टर इनकम्प्लीट डोमिनेंट। तो एक कैरेक्टर जो डोमिनेंट है तो इसका मतलब इसका क्या रेशियो होगा, फिनोटिपिक रेशियो थ्री टू वन तो होगा, लेकिन दूसरा क्या है इनकम्प्लीट डोमिनेंट। और इनकम्प्लीट डोमिनेंट का यहाँ देखो phenotypic ratio and genotypic ratio क्या होता है, one is to two is to one. ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चाहे हो वो इनकम्प्लीट डोमिनेंस, चाहे आगे आप पढ़ोगे को डोमिनेंस, इसमें क्या होता है कि phenotypic ratio and genotypic, genotypic ratio दोनों सेम होती है, और क्या होता है one is to two is to one, ये ध्यान रखना है। तो क्या है कि वन कैरेक्टर जो डोमिनेंट, तो मैंने आपको बता दिया थ्री टू नाइन लिख दिया। अब क्या and other character is incomplete dominance, तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में फिनोटिपिक रेशियो क्या होता है one is to two is to one. तो आप क्या करोगे one is to two is to one, तो आप दोनों को क्रॉस कर दो। कैसे, यही concept three is to one into किया तो ये डायहाइब्रिड क्रॉस का आ गया nine is to three is to three is to one. तो इसमें यही करना है, क्या हुआ three is to six is to three is to one is to two is to one, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको आई होप समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट चलते हैं, देखो कोडोमिनेंस। तो कोडोमिनेंस के एग्जाम्पल्स यहाँ ध्यान में रखना है। देखो मैं आपको पढ़ा नहीं रहा क्योंकि आप, क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है, मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ जो कि, ए, आप इग्नोर कर सकते हो। तो कोडोमिनेंस में आपको एग्जाम्पल्स कुछ हैं, कोट कलर इन कैटल, दू-, दूसरा है ब्लड ग्रुप। तो ब्लड ग्रुप में ए बी ब्लड ग्रुप भी आएगा और एम एन ब्लड ग्रुप भी, NCERT में शायद नहीं है, अब देख लेना। सिकल सेल एनीमिया, ये सारे, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। सिकल सेल एनीमिया से बहुत कंफ्यूजन होगा, तो आप ध्यान रखना कि को-, कोडोमिनेंस का भी एग्जांपल है। एज यूजुअल जो मैंने बताया आपको phenotypic ratio and genotypic ratio same होगा। अब एक क्वेश्चन और है, जल्दी देखते हैं इसको कि व्हाट, uh, कि what is the phenotypic ratio in F two generation of a dihybrid cross in which one character is incomplete dominance and second character is codominance. तो what is the phenotypic ratio in F two generation of a dihybrid cross. तो डाईहाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, simply multiple of monohybrid cross. अब क्या बोल रहा है कि इसमें बोल रहा है कि वन कैरेक्टर क्या है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का फिनोटिपिक रेशियो क्या होता है, देखो one is to two is to one है जो पीछे बताया, तो one is to two is to one ये हो गया। एंड सेकेंड कैरेक्टर क्या है, इस को डोमिनेंस, और को डोमिनेंस का फिनोटिपिक रेशियो क्या होता है, same one is to two is to one, तो one is to two is to one. पीछे वाले केस में क्या था, एक डोमिनेंट था, तो मैंने आपका जो मेंडल लॉ में आपने पढ़ा है लॉ ऑफ डोमिनेंस, उसमें जो आपने मोनोहाइब्रिड क्रॉस पढ़ा है तो उसमें क्या पढ़ा है, थ्री इज टू वन पढ़ा है, लेकिन इसमें क्या एक कैरेक्टर इनकम्प्लीट है और एक कैरेक्टर को डोमिनेंस है, तो दोनों का फिनोटिपिक रेशियो क्या था, one is to two is to one ही होता है। तो आप इसको इंटू कर दो, one is to two is to one is to two is to four is to two is to one is to two is to one. इसको पहले इससे करोगे, फिर इसको इससे करोगे, वन को फिर वन को वन से करोगे, फिर टू को पहले इससे करोगे, फिर इससे करोगे, फिर इससे करोगे, फिर वन को इससे करोगे, वन को टू से करोगे, वो वन को इससे करोगे, तो यही आएगा। ठीक है, अब देखो कुछ साइंटिस्ट के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है।
De Vries, Coren and von Tschermak, ये 1900 में इन्होंने क्या किया था कि मेंडल का काम को रिडिस्कवर्ड किया था। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन आ सकता है। तो rediscovered Mendel's result of on the inheritance of character 1900। अब दो साल बाद 1902 में क्या हो रहा है, सटन एंड बोवेरी एक साइंटिस्ट है जिन्होंने कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दिया। देखो अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप, आपको बता रहा हूँ, यहाँ कंफ्यूजन होता है। Chromosomal theory of inheritance was given by Sutton and Boveri, but इसका experiment, experiment proved by, experiment of, अगर आया कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस बताओ किसने दिया था, तो आप बोलोगे टी एच मॉर्गन। मतलब कि chromosomal theory of inheritance was given by Sutton Boveri, लेकिन इसका एक्सपेरिमेंट किसने प्रूव किया था, टी एच मॉर्गन। और उनका एक्सपेरिमेंटल मटेरियल क्या था, ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर। ठीक है, अब वो क्यों था, तो ये NCERT में दिया हुआ है पाँच पॉइंट, तो आपको ध्यान रखना कि उन्होंने इसी को क्यों चूज किया, ड्रोसोफिला को ही क्यों किया, क्योंकि ड्रोसोफिला इजी टू कल्चर, इसका लाइफ साइकिल छोटे, बहुत शॉर्ट होता था, दो वीक का। Single mating produce large number of progeny, clear differentiation of sex, उसमें मेल और फीमेल का पता आराम से चल जाता था। Many types of hereditary variation, तो ये पाँच पॉइंट है। ठीक है, तो मैंने इसका ट्रिक नहीं बताया, ऐसे ध्यान रखना, इसकी जरूरत नहीं है ट्रिक की, तो मैंने आपको बताया। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस, यही पॉइंट मैं बता रहा हूँ। ट्रिक तो ऐसे नहीं बता रहा हूँ, लेकिन क्यों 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 ये आपको क्लियर कर दिया मैंने। ठीक है, तो देखो अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट फिर आ रहा लिंकेज। यहाँ पे साइंटिस्ट में देखो क्या होता है कि लिंकेज ये जो है फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व्ड बाय किसने देखा था, बैटसन एंड पनेट, और ये linkage term coined by T H Morgan. तो ये वेरी इंपॉर्टेंट लगा दो, यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है। अब देखो अल्फ्रेड स्टर्टीवेंट, अल्फ्रेड स्टर्टीवेंट ये कौन थे, ये स्टूडेंट थे टी एच मॉर्गन के, टी एच मॉर्गन के स्टूडेंट थे। Constructed the first genetic map of chromosome in 1911। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट देखा, ये साइंटिस्ट का नाम NCERT में दिया हुआ है। NCERT ने क्या लिखा है, तो NCERT ने ये, ये NCERT का टर्म है जो मैं बता रहा हूँ आपको कि his student Alfred Sturtevant used the frequency of a recombination between gene pairs of on the same chromosome as a measure of the distance between genes and map their position on the chromosome. ये हो गया। तो इत, इतने सारे साइंटिस्ट का नाम मैंने बताया, इसमें ट्रिक क्यों नहीं बताया, क्योंकि आराम से ये याद होगा, लेकिन क्या है कि कंफ्यूज होने वाला है कि लिंकेज जैसे मैंने बताया कि पहले ऑब्जर्व किसने किया, ये टर्म किसने दिया, फिर इसके स्टूडेंट के नाम, तो इतने सारे साइंटिस्ट ऐसे हैं। ठीक है, अब देखो जो निकल रहा है आपका एग्जाम्पल्स ऑफ मेंडेलियन डिसऑर्डर, तो इसमें NCERT में कुछ दिए हुए हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ। तो कैसे याद रखना है, तो टी एच एफ इसको पढ़ना है आपको टफ, टफ। देखो आपने सुना होगा I S P C S, ये एग्जाम होता है, ठीक है, civil service, civil service exam, वो और वो एग्जाम क्या होता है, बहुत टफ होता है। आपको क्या याद रखना, tough P C S, I S P C S का एग्जाम जो होता है वो टफ होता है। तो टी एच एफ से आपको क्या याद रखना, टफ, क्या याद रखना, tough P C S, P C S. ठीक है, क्या बताया, थैलेसेमिया, हेमोफीलिया, Cystic fibrosis, phenylketonuria, C से colour blindness, sickle cell anaemia, इतना हो गया, ये याद रखना। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ लगाओ, इसमें कुछ दिए हुए हैं तो इसमें एक पॉइंट कि कुछ एग्जांपल्स दिए हैं ऑटोसोमल लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर के और कुछ एग्जांपल है सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर के। तो देखो इसमें ये चैप्टर ना बहुत अच्छा है, इसमें बहुत कॉन्सेप्चुअल है, tricks बेसिस नहीं है, लेकिन मैं जो पॉइंट आपको बता रहा हूँ कि आप ऐसे याद रखना आपको tricks है। तो आपने क्लास 11 में पढ़ा होगा pars intermedia, pars intermedia, pars distalis, ये वर्ड, तो आपको क्या याद रखना, पार्स। ए आर में क्या होगा, ए आर मतलब ऑटोसोमल रिसेसिव, ए आर से आपको याद रखना ऑटोसोमल रिसेसिव। तो autosomal recessive linked recessive disorder क्या क्या हो गया, पी से फिनाइल कीटोनुरिया और एस से सिकल सेल एनीमिया, ऐसे याद कर सकते हो। पार्स ऑटोसोमल रिसेसिव इसका मतलब, और पी से फिनाइल कीटोनुरिया, एस से ये। सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर तो आप याद रख सकते हो ऐसे, या फिर सिंपल ऐसे भी पढ़ के भी कर सकते हो, हेमोफीलिया ऐसे याद कर सकते हो। तो ऐसे आप देख लेना। और एक बार और बता रहा हूँ कि ये चैप्टर जो है बहुत अच्छा चैप्टर है, अच्छे से पढ़ना आप लोग। और जो मैंने बताया आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ पॉइंट्स बताए, इसमें tricks भी कुछ कुछ बताए जो पॉसिबल tricks थे। तो I hope कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.